Hi everyone, welcome and welcome back to my channel. So those who are new, hi my name is Khushboo और आज के video में मैं आपके साथ share karne wali हूँ smytten शॉपिंग हॉल वीडियो। जैसा कि आप टाइटल और थंबनेल देखकर तो समझ ही गए होंगे। सो, इस video में खास ये है कि इस बार मुझे मिला है फुल साइज प्रोडक्ट। कई बार मिलता है मुझे फुल साइज़ प्रोडक्ट, तो इस बार भी एक अच्छा वाला फुल साइज़ प्रोडक्ट मिला है जो कि आपको इस video में दिखाऊंगी। इससे पहले भी मैंने कुछ फुल साइज़ प्रोडक्ट वहाँ से लिए थे, तो वो भी आप देख सकते हो, मेरे चैनल में मैंने वो शेयर किया है वीडियो, तो आप जाकर देख सकते हो। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी या फिर वीडियो के एंड में लगा दूंगी। तो अभी बात कर लेते हैं इस वाले पैकेट में क्या है उसकी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग और फटाफट से मैं आपको बता देती हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मुझे मिली है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग।
इस बार smytten से मुझे मिले एट ट्रायल पॉइंट शॉपिंग करने के लिए, जनरली मिलते हैं सिक्स ट्रायल पॉइंट, और साथ ही मिला एक फ्री गिफ्ट जो कि फुल साइज़ का है। और पैकेजिंग की बात करें तो ये बबल रैप यूज़ नहीं करते हैं, ये पेपर यूज़ करते हैं। फर्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है ये केटाफिल का ऑयली स्किन क्लींजर और इसकी एमआरपी है हंड्रेड रुपीज़। ये मुझे मिला वन ट्रायल पॉइंट में, इतनी क्वांटिटी इनफ है ट्राई करने के लिए, देखने के लिए कि कैसा है ये प्रोडक्ट। केटाफिल के प्रोडक्ट अच्छे होते हैं, इसके मॉइस्चराइज़र का रिव्यू आपको मेरे चैनल में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है the love को का vitamin C cleansing balm. MRP की बात करें वन नाइन्टी नाइन इसकी एमआरपी है, वन ट्रायल पॉइंट में ये मिल गया। इससे पहले मुझे smytten से मिला था प्लम का क्लींजिंग बाम जो कि काफ़ी अच्छा निकला था। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करें तो ये एक लिप ग्लॉस है लंदन गर्ल का और इसकी जो एमआरपी है टू फोर्टी नाइन रुपीज़ है। ये मुझे मिला है टू ट्रायल पॉइंट में। तो अभी कलर तो मैंने ट्राई नहीं किया है, देखकर बताऊंगी आपको बाद में। नेक्स्ट मैंने वहाँ से मंगाई थी लंदन गर्ल की ही वाटरप्रूफ लिपस्टिक। सो एक लिप ग्लॉस मैंने मंगाया था, एक लिपस्टिक मंगा ली थी जिससे कि मैं आप लोगों को अलग-अलग चीज़ें दिखा सकूं। सो ये है long lasting liquid lipstick, waterproof है ये। एमआरपी इसकी है two twenty five rupees, two trial point में ये मुझे मिली थी वहाँ पर। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो वो भी लिपस्टिक है स्विस ब्यूटी की टच मी पिंक और ये काफ़ी अच्छा है, होल्ड मी मैट लिपस्टिक है। इसकी पैकेजिंग मुझे काफ़ी अच्छी लगी। एमआरपी इसकी है वन फोर्टी नाइन रुपीज़ और ये भी मुझे मिली थी टू ट्रायल पॉइंट में। सो पैकेजिंग इसकी मुझे काफ़ी पसंद आई, क्लासी सी पैकेजिंग है, काफ़ी अच्छे से ये टाइटली बंद होता है, खुलता है। एप्लीकेटर भी इसका काफ़ी अच्छा है। सो कलर भी मुझे जैसा मैंने वहाँ देखा था सेम वैसा ही कलर मुझे यहाँ दिख रहा है। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है फुल साइज़ प्रोडक्ट जो मुझे फ्री गिफ्ट मिला है, डॉट एन की का vitamin C E super bright eye cream और इसकी M R P three forty five rupees है और ये मुझे बिल्कुल फ्री में मिला है। पैकेजिंग इसकी काफ़ी अच्छी है और यहाँ मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसकी इनर पैकेजिंग कैसी है।
तो कुछ इस तरह से ही ये आई क्रीम आपको मिल जाएगी। इसे लगाना भी काफ़ी इजी है। रोलन दिया हुआ है ऊपर, जिससे आप अंडर आई मसाज कर सकते हैं। सो, काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट मुझे वहाँ से मिल गए और काफ़ी अच्छे लगे।
सो गाइज़ आपने देख ली सारी अनबॉक्सिंग, देख लिया सारे प्रोडक्ट, क्या क्या चीज़ें मैंने वहाँ से मंगाई हैं। अब बता दो कि कैसा लगा आपको ये वीडियो। अगर अच्छा लगा हो, यूज़फुल लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।